दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी Trading Strategy बताने वाला हूं जो कि उन लोगों के लिए है जिन्हें चार्ट पैटर्न्स और कैंडलस्टिक पैटर्न्स के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन वो चाहते हैं कि उन्हें ईजिली पता चल जाए कि कहां पर बाय करना है और कहां पर सेल करना है, ताकि वो भी रेगुलर प्रॉफिट जनरेट कर पाएँ। तो अगर आप भी ऐसा ही कुछ चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो स्ट्रेटजी हम आपको बता रहे हैं ये नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं, Hollow Candlestick पैटर्न्स पर बेस्ड है। अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन पर ये जो हमारे कैंडलस्टिक पैटर्न्स हैं ये नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न होता है। यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल होती है और रेड कैंडल होती है। जैसे ये ग्रीन कैंडल है, ये रेड कैंडल है। तो अब जो Hollow Candlestick पैटर्न होता है उसमें इसके अलावा भी और पैटर्न्स होते हैं। जैसे ये जो आपको पैटर्न दिखाई दे रहा है ये है Hollow Candlestick पैटर्न। इसमें ऐसी खाली कैंडल्स होती हैं, इसीलिए इसको हॉलो कैंडल बोला गया है। तो हॉलो ग्रीन कैंडल हो गई, यहाँ पे फिल्ड रेड कैंडल हो गई, हॉलो रेड कैंडल हो गई, और ऐसे ही यहाँ पर एक फिल्ड ग्रीन कैंडल भी है। तो यहाँ पर चार तरीके की कैंडल्स बनती हैं जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रही हैं। अब ये कैंडल्स बनती कैसे हैं ये थोड़ा सा डिफरेंट है। तो पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये हॉलो कैंडल्स बनती कैसे हैं, तभी हमें ये स्ट्रेटजी अच्छे से समझ आएगी। तो पहले अगर नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न की बात करें तो आपको पता होगा कि शेयर की प्राइस अगर नीचे की साइड ओपन हुई, जैसे यहाँ पर ओपन हुई और यहाँ से प्राइस बढ़ने लगी और बढ़ने के बाद यहाँ पर जाकर क्लोज हो गई, तो इस टाइप की जो कैंडल है वो ग्रीन कैंडल बनती है। ये नॉर्मल कैंडलस्टिक जो ट्रेडिशनल कैंडलस्टिक है या फिर जापानीज कैंडलस्टिक पैटर्न है उसमें ऐसा होता है कि अगर प्राइस नीचे ओपन हुई और उसके बाद प्राइस बढ़ने लगी और ऊपर जाके क्लोज हो गई तो वो ग्रीन कैंडल बन जाएगी। और ऐसे ही रेड कैंडल बनने के लिए अगर प्राइस ऊपर ओपन हुई, उसके बाद प्राइस गिरने लगी और नीचे जाकर क्लोज हो गई तो वो हमारी रेड कैंडल बन जाती है। ये होता है ट्रेडिशनल कैंडलस्टिक पैटर्न में। लेकिन जो हमारा Hollow Candlestick पैटर्न है उसमें थोड़ा सा ये रूल्स डिफरेंट है। इसमें होता यह है कि अगर शेयर की प्राइस यहां पर ओपन हुई और ऊपर जाकर क्लोज हुई, यहां पर क्लोज हुई, नीचे ओपन हुई और ऊपर जाकर क्लोज हुई, तो वो एक हॉलो कैंडल बनेगी। मतलब उसकी बॉडी तो होगी लेकिन उसमें कोई भी कलर नहीं होगा, जैसा आपको इस केस में दिखाई दे रहा है। जबकि जो हमारा नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न था उसमें ये वाली जो कैंडल होती वो हमारी ग्रीन कैंडल बनती, क्योंकि यहाँ पे प्राइस ओपन हुई है और ऊपर जाकर क्लोज हो गई है। जबकि Hollow Candlestick पैटर्न में ये एक हॉलो कैंडल बनेगी। अब वो ग्रीन बनेगी या रेड बनेगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अब ऐसे ही अगर किसी कैंडल को फिल्ड कैंडल बनना है, मतलब उसके अंदर कोई ना कोई कलर होना चाहिए, वो ग्रीन भी हो सकता है या फिर रेड भी हो सकता है। तो अगर उस कैंडल को फिल्ड कैंडल बनना है तो उसके लिए अगर शेयर की प्राइस ऊपर ओपन होती है और प्राइस उसके बाद नीचे गिरने लगती है और नीचे जाकर क्लोज होती है, जैसे यहाँ पर ये क्लोज हुई है, प्राइस यहाँ पर ओपन हुई थी और उसके बाद प्राइस नीचे गिरने लगी और यहाँ पर जाकर क्लोज हुई, तो इस केस में जो कैंडल होती है वो फिल्ड कैंडल बनती है। जबकि अगर नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न की बात करें तो वहां पे ये एक रेड कलर की कैंडल बनती। तो जब हॉलो कैंडल बन रही है इसका मतलब है वो नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न के हिसाब से ग्रीन कैंडल बन रही है और प्राइस ऊपर जाके क्लोज हुई है।
और जब फिल्ड कैंडल बन रही है इसका मतलब है कि नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न के हिसाब से वो एक रेड कैंडल बन रही है, क्योंकि प्राइस ऊपर ओपन हुई है और नीचे जाकर क्लोज हुई है। तो अब आपको ये तो समझ आ गया कि कैंडल कब फिल्ड बनेगी और कब हॉलो बनेगी, लेकिन इसका कलर कैसे डिसाइड होता है कि वो रेड कैंडल बनेगी या फिर ग्रीन कैंडल बनेगी, अब वो समझते हैं। तो Hollow Candlestick पैटर्न में एक कैंडल को ग्रीन बनने के लिए उसकी जो क्लोजिंग है वो उससे पहले वाली क्लोजिंग से ऊपर होनी चाहिए। जैसे ये वाली जो कैंडल है ये ग्रीन कैंडल इसलिए बनी है क्योंकि इससे पहले वाली जो कैंडल है ना हमारी, ये वाली जो कैंडल है ये उससे नीचे है, मतलब ये वाली जो कैंडल है इसके बाद वाली कैंडल की जो क्लोजिंग है ये इससे ऊपर हुई है। मतलब एक कैंडल को ग्रीन बनना है या नहीं वो उससे पहले वाली कैंडल डिसाइड करती है, क्योंकि अगर उससे पहले वाली जो कैंडल है वो उससे नीचे है और अगली कैंडल ऊपर क्लोजिंग देती है। जैसे इससे पहले वाली जो कैंडल थी ये वाली कैंडल इसने यहाँ पे क्लोजिंग दी थी, लेकिन इसके बाद वाली जो कैंडल है उसने यहाँ पर क्लोजिंग दी है, यानी इसके ऊपर क्लोजिंग दी है। इस वजह से ये कैसी कैंडल बनी है, ये एक ग्रीन कैंडल बनी है। और ये हॉलो कैंडल क्यों है, क्योंकि इसकी प्राइस यहाँ से ओपन हुई थी और बढ़कर यहाँ पर गई थी, मतलब प्राइस बढ़ी थी इसलिए वो हॉलो कैंडल है, और उसने पिछली वाली कैंडल के ऊपर क्लोजिंग दी है इसलिए वो कैसी कैंडल है, वो एक ग्रीन कैंडल है। अब ऐसे ही एक कैंडल को अगर रेड बनना है तो उसके लिए क्या रूल्स हैं वो जानते हैं। तो अभी आपको दिखाई दे रहा है कि ये वाली जो हमारी कैंडल है ये एक रेड कैंडल बनी है। ये रेड कैंडल इसलिए बनी है क्योंकि इससे पहले वाली जो कैंडल है ना उसने इसके ऊपर क्लोजिंग दी थी। देखिए इससे पहले वाली जो कैंडल थी वो यहाँ पर ओपन हुई थी, उसके बाद प्राइस बढ़ती गई और यहाँ पर जाकर उसने अपनी क्लोजिंग दी। तो यहाँ पर उसने क्लोजिंग दी, लेकिन उसके बाद वाली जो कैंडल थी वो नीचे ओपन हुई, मतलब इसमें गैप डाउन ओपनिंग हुई, बहुत नीचे ओपन हुई, उसके बाद प्राइस बढ़ने लगी। यहाँ पर अगर नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न होता तो यहाँ पर वो एक ग्रीन कैंडल बनती, लेकिन इसमें ये रेड कैंडल बनी है क्योंकि इससे पीछे वाली कैंडल जो है उसके बेसिस पर ये वाली कैंडल बनती है। तो ये वाली जो कैंडल थी वो यहाँ पर ओपन हुई थी, अब इसके बाद प्राइस बढ़ने लगी और उसने यहाँ पे क्लोजिंग दे दी, लेकिन उसके बाद जो अगली कैंडल थी उस टाइम पर शेयर की प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे गिर गई और वो जो कैंडल थी वो यहाँ पर ओपन हुई, मतलब नीचे ओपन हुई, लेकिन इसने जो क्लोजिंग है वो पिछली वाली के क्लोजिंग के नीचे क्लोजिंग दी है। तो अगर नॉर्मल कैंडलस्टिक होती तो ये ग्रीन कैंडल बनती, बट क्योंकि इसने पिछली वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग दी है इस वजह से यहाँ पे ये एक रेड कैंडल बनी है। अब ये रेड कैंडल इसलिए बनी है क्योंकि इसने पहले वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग दी है, लेकिन अगर मान लो कि ये वाली जो कैंडल है ये इसके ऊपर क्लोजिंग दे देती, मतलब नीचे से ओपन तो होती लेकिन इसके ऊपर यहां पर कहीं पे जाके अगर ये क्लोजिंग दे देती तो ये पिछली वाली कैंडल के ऊपर क्लोजिंग होती, तो ये एक ग्रीन कैंडल बनती। देखो दोनों ही केसेस में प्राइस बढ़ रही है, प्राइस यहां पर भी बढ़ी है, कैंडल नीचे से ओपन हुई थी लेकिन प्राइस बढ़ने के बाद ऊपर क्लोज हुई है, तो ऐसे केस में तो इसे ग्रीन कैंडल बनना चाहिए था, लेकिन क्योंकि इसका जो रिलेशनशिप है वो पिछली वाली कैंडल से है इसलिए ये वाली जो कैंडल है वो रेड कैंडल बनी है, और अगर ये इसके ऊपर क्लोजिंग दे देती तो ये एक ग्रीन कैंडल बन जाती।
तो अभी तक आपको ये समझ आ गया है कि एक कैंडल हॉलो कैंडल कब बनती है, एक कैंडल फिल्ड कैंडल कब बनती है, एक कैंडल हॉलो रेड कैंडल कब बनती है और एक कैंडल हॉलो ग्रीन कैंडल कब बनती है। तो अब जानते हैं कि एक कैंडल फिल्ड ग्रीन कैंडल और फिल्ड रेड कैंडल कब बनेगी। तो उसके लिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहां पे आपको दिखाई दे रहा है कि ये एक नॉर्मल ग्रीन कैंडल बनी है जो कि एक फिल्ड कैंडल है। तो एक कैंडल फिल्ड कैंडल कब बनती है वो मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि जब कैंडल की जो ओपनिंग है वो ऊपर होती है, जैसे शेयर की जो प्राइस है वो यहां पर ओपन हुई है और उसके बाद प्राइस गिरने लगी, गिरते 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 नीचे आकर क्लोज हुई। जब नीचे आकर वो कैंडल क्लोज होती है तो वो एक फिल्ड कैंडल होती है, वो रेड फिल्ड भी हो सकती है या फिर ग्रीन फिल्ड भी हो सकती है। जबकि अगर नॉर्मल कैंडल्स की बात करें तो वहां पर वो एक रेड कैंडलस्टिक पैटर्न होती, लेकिन यहां पर वो एक ग्रीन कैंडल भी बन सकती है क्योंकि इसका रिलेशन भी पिछली वाली कैंडल के साथ है। तो ये कैंडल सबसे पहले तो फिल्ड कैंडल क्यों बनी है? फिल्ड कैंडल इसलिए बनी है क्योंकि शेयर की प्राइस ऊपर ओपन हुई और उसके बाद नीचे को गिरने लगी, इसलिए फिल्ड कैंडल बनी है। ये कैंडल हॉलो कैंडल क्यों बनी है? क्योंकि इसकी प्राइस नीचे ओपन हुई और उसके बाद प्राइस बढ़ने लगी और ऊपर क्लोज हुई, इसलिए ये हॉलो कैंडल बनी। ये वाली हमारी फिल्ड कैंडल बनी। अब इसका जो कलर है कि वो रेड होगी या फिर ग्रीन होगी, वो इस बेसिस पर डिसाइड होगा कि इससे पहले वाली कैंडल से उसने ऊपर क्लोजिंग दी है या फिर नीचे क्लोजिंग दी है। तो अब इसका कलर ग्रीन इसलिए है क्योंकि इससे पहले वाली जो कैंडल थी वो यहां पर क्लोज हुई थी, लेकिन इसके बाद वाली जो कैंडल है वो इसके ऊपर क्लोज हुई है। भले ही वो ऊपर से बनना शुरू हुई थी, ओपन यहाँ पे हुई थी, इस स्टॉक में गैप अप ओपनिंग हुई थी, लेकिन उसके बाद प्राइस गिरने लगी और गिरने के बाद जो इससे पहले वाली कैंडल थी उससे ऊपर क्लोज हुई और ऊपर क्लोज होने की वजह से ये एक ग्रीन कैंडल बनी है। और ये फिल्ड कैंडल इसलिए है क्योंकि इसकी प्राइस ऊपर ओपन हुई थी और उसके बाद प्राइस नीचे गिरी है। जबकि अगर नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न होता तो वहां पर ये एक रेड कैंडल बनती। अब ऐसे ही समझते हैं कि रेड फिल्ड कैंडल कब बनेगी, तो इसका एग्जाम्पल देखने के लिए आपको नेक्स्ट एग्जाम्पल देखना होगा। देखिए हमारी हॉलो कैंडल कब बनती है, ये मैं आपको काफी बार बता चुका हूं कि जो शेयर की प्राइस है वो यहाँ पे ओपन हुई और ओपन होने के बाद ऊपर जाकर क्लोज हो गई, तो यहाँ पर ये कैंडल कैसी बनी, हमारी हॉलो कैंडल बनी है। इसके बाद हमारी जो नेक्स्ट कैंडल है वो फिल्ड कैंडल क्यों बनी है, कलर कोई भी होगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा, पर फिल्ड कैंडल क्यों बनी है? फिल्ड कैंडल इसलिए बनी है क्योंकि ये ऊपर ओपन हुई लेकिन उसके बाद प्राइस नीचे गिरने लगी और ये नीचे आकर क्लोज हुई है। ओपन ऊपर हुई है और क्लोज नीचे हुई है, इसलिए ये एक फिल्ड कैंडल है। और इसका कलर रेड इसलिए है क्योंकि इससे पहले वाली जो कैंडल थी वो ऊपर क्लोज हुई थी, बट उसके बाद जो अगली कैंडल है वो इसके नीचे क्लोज हुई है, तो नीचे क्लोज होने की वजह से ये एक रेड कैंडल बनी है। और ये फिल्ड कैंडल इसलिए है क्योंकि ये ऊपर ओपन हुई थी और नीचे आकर क्लोज हुई है। तो एक कैंडल हॉलो कैंडल बनेगी या फिर फिल्ड कैंडल बनेगी, ग्रीन कैंडल बनेगी या फिर रेड कैंडल बनेगी, ये इस बात पर डिपेंड करता है कि वो कैंडल क्लोज कहां पर हो रही है और उससे पहले वाली कैंडल कहां पर क्लोज हो रही है। मुझे लगता है कि अभी आपको बहुत हद तक समझ आ गया होगा कि कैंडल ग्रीन कब बनेगी, रेड कब बनेगी, हॉलो कब बनेगी, फिल्ड कब बनेगी। बट कोई भी अगर आपको कंफ्यूजन है तो वो कंफ्यूजन दूर करना मेरी जिम्मेदारी है, इसलिए मैं आपको डायरेक्टली चार्ट पे लेके चलता हूं और वहां पर समझाता हूं कि कैंडल हॉलो क्यों बनी है, फिल्ड क्यों बनी है, ग्रीन क्यों बनी है और रेड क्यों बनी है, और उसके बाद हम इससे रिलेटेड एक स्ट्रैटेजी देखेंगे। तो दोस्तों आ गए हम चार्ट पर। अभी आपको दिखाई दे रहा है कि ये वाली जो कैंडल है ये ग्रीन हॉलो कैंडल बनी है। अभी ग्रीन हॉलो कैंडल क्यों बनी है, इसके लिए हम ये समझते हैं कि पहले ये हॉलो कैंडल क्यों बनी है। तो मैंने आपको बताया था कि एक कैंडल को हॉलो बनने के लिए उसने नीचे ओपन होना है और ऊपर जाकर क्लोज होना है। तो ये यहाँ पर ओपन हुई और यहाँ पर जाकर क्लोज हुई, इसलिए एक ऐसी कैंडल बनी, ये एक हॉलो कैंडल बनी। अब ये कैंडल ग्रीन क्यों बनी है, क्योंकि इससे पिछली वाली जो कैंडल है उसकी क्लोजिंग यहां पर है और इसकी क्लोजिंग यहां पर है, यानी इसकी क्लोजिंग पिछली वाली की क्लोजिंग से ऊपर है। ये यहां पे क्लोज है, ये यहां पे क्लोज है, इस वजह से ये एक ग्रीन कैंडल बनी है। और हॉलो कैंडल क्यों बनी है वो मैं आपको पहले बता चुका हूं। अब ऐसे ही इसके बगल में एक आपको रेड फिल्ड कैंडल दिखाई दे रही है। ये कैंडल रेड फिल्ड कैंडल क्यों बनी है, ये जानने से पहले हमें ये समझना होगा कि कैंडल फिल्ड क्यों बनती है। तो कैंडल फिल्ड इसलिए बनती है क्योंकि ये ऊपर ओपन हुई है और नीचे क्लोज हुई है, मतलब शेयर की प्राइस यहाँ पर ओपन हुई और उसके बाद प्राइस नीचे गिरने लगी, इसलिए ये एक फिल्ड कैंडल बनी है। अब वो कैंडल रेड क्यों है? वो रेड कैंडल इसलिए है क्योंकि इससे पिछली वाली जो कैंडल थी वो यहाँ पर ओपन हुई थी और यहाँ पे क्लोज हुई थी, और ये वाली जो कैंडल है वो इसके नीचे क्लोज हुई है। तो जब ये पिछली वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग देती है तब वो कैसी कैंडल बन जाती है, वो एक रेड कैंडल बन जाती है। और फिल्ड कैंडल वो इसलिए है क्योंकि वो ऊपर ओपन हुई थी और नीचे क्लोज हुई है। अब ये वाला जो कैंडलस्टिक पैटर्न है इसमें ये दोनों टाइप के ही कैंडल्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इसके अलावा जो हॉलो रेड कैंडल है और जो फिल्ड ग्रीन कैंडल है ये बहुत रेयरली ही आपको देखने को मिलेगी। और इसके पीछे रीजन ये है कि एक कैंडल को फिल्ड कैंडल होने के लिए उसको क्या करना होगा, उसको ऊपर ओपन होना होगा और नीचे क्लोज होना होगा, तभी वो एक फिल्ड कैंडल बन सकती है। और ऐसा बहुत रेयरली ही होता है कि एक कैंडल पहले तो ऊपर ओपन होगी, उसके बाद नीचे उसकी प्राइस गिरेगी, लेकिन जो उसकी क्लोजिंग हो रही है वो पिछली वाली कैंडल से ऊपर ही हो जा रही है। तो ऐसा बहुत रेयरली ही होता है, इसलिए जो हमारी फिल्ड ग्रीन कैंडल है वो बहुत रेयरली बनती है। और ऐसे ही जो हॉलो रेड कैंडल है वो भी बहुत रेयरली ही बनती है, क्योंकि ऐसा बहुत रेयरली ही होता है कि एक कैंडल अपनी पिछली वाली कैंडल के नीचे ओपन हो और उसके बाद ऊपर क्लोज हो, लेकिन वो अपनी पिछली वाली कैंडल के तब भी नीचे ही क्लोज हो, ऐसा बहुत रेयरली ही होता है। जिस वजह से ये जो कैंडल है हमारी रेड हॉलो कैंडल और जो हमारी फिल्ड ग्रीन कैंडल है ये बहुत रेयरली ही देखने को मिलती है, और अगर बनेंगी भी तो ऐसी छोटी-छोटी बनेंगी, तो इन पर आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। हमारे लिए इस वाले कैंडलस्टिक पैटर्न में दो ही कैंडल्स इंपॉर्टेंट होती है, एक होती है हॉलो ग्रीन कैंडल और दूसरी होती है फिल्ड रेड कैंडल। तो मुझे लगता है कि अब आपको क्लियर हो गया होगा कि हॉलो एंड फिल्ड कैंडल क्यों बनती है। तो चलिए अब इससे रिलेटेड एक स्ट्रैटेजी देख लेते हैं।
तो दोस्तों आ गए हम चार्ट पर। अभी देखिए यहाँ पे जो चार्ट है इसमें नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न लगा हुआ है। अब इस कैंडल को हॉलो कैंडल बनाने के लिए आपको ऊपर यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा कैंडल्स का, आपने इस पर क्लिक कर देना है। आप चाहे जो भी चार्टिंग सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे कैंडल्स चेंज करने का ऑप्शन होगा, तो आप वहाँ से कैंडल्स को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे नॉर्मल कैंडल्स हैं, इसके नीचे ही ऑप्शन आ रहा है हॉलो कैंडल्स का। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे हमारी हॉलो कैंडल्स बन चुकी है। तो देखिए आपको दिखाई दे रहा है कि जहाँ पे भी जो हमारी रेड फील्ड कैंडल बन रही है इसका मतलब है कि यहाँ पे स्टॉक की प्राइस गिर रही है, और जब भी हमारी जो ग्रीन हॉलो कैंडल बन रही है इसका मतलब है कि वहां पर शेयर की प्राइस बढ़ रही है। तो अब सिर्फ इसके बेसिस पर पता करना कि कहां पर बाय करना है कहां पर सेल करना है वो थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन यहां पर भी आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जब दो हमारी हॉलो ग्रीन कैंडल बनेंगी तो इसका मतलब होगा कि यहां पर स्टॉक जो है वो बुलिश है। जैसे यहां पर हमारी दो हॉलो ग्रीन कैंडल बनी है तो यहां पर स्टॉक जो है वो बुलिश है, और जहां पर हमारी दो रेड कैंडल बन जाएंगी वहां पर स्टॉक क्या होगा, वो बियरिश होगा, वो बियरिश ट्रेंड में जाने वाला होगा। तो सबसे पहले हमें ये चीज़ देखनी है कि अगर दो हमारी रेड कैंडल बन रही है तो वहां पे स्टॉक क्या हो जाएगा, वो बेयरिश हो जाएगा। जहां पे दो हमारी हॉलो ग्रीन कैंडल बन रही है वहां पे स्टॉक बुलिश हो जाएगा। तो जो नॉर्मल कैंडलस्टिक पैटर्न होता है जिसमें बहुत सारे टाइप्स के चार्ट पैटर्न होते हैं, कैंडलस्टिक पैटर्न्स होते हैं, आपको इस कैंडलस्टिक पैटर्न में उनको जानने की जरूरत नहीं है और वो इसमें अप्लाई होते भी नहीं है। तो आपको बस यहाँ पे ये चीज़ जाननी है कि अगर दो हमारी हॉलो ग्रीन कैंडल बनती है तो स्टॉक क्या होगा, बुलिश होगा। अगर दो हमारी फिल्ड रेड कैंडल बनती है तो स्टॉक क्या होगा, बेयरिश होगा। तो आपने कैंडल्स लगाना तो यहाँ पे सीख लिया है। तो अब इसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसमें एक इंडिकेटर लगाना होगा। तो उस इंडिकेटर को लगाने के लिए आपको यहाँ पर सर्च करना होगा इंडिकेटर। इंडिकेटर का ऑप्शन ऊपर आएगा। यहाँ पर सर्च करने के बाद आपको लिखना होगा सुपर ट्रेंड। आप सुपर ट्रेंड जैसे ही लिखेंगे तो यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा जो कि Supertrend Indicator का होगा। आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके चार्ट में एक सुपर ट्रेंड प्लॉट हो जाएगा जो कि बताता है कि कहाँ पे बाय करना है और कहाँ पे सेल करना है। तो इसकी जो डिफॉल्ट सेटिंग होती है वो होती है 10 और 3 की। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है कि जब आप 10 और 3 की सेटिंग्स का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी फेक सिग्नल भी मिलते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर ये हमें बाय करने का सिग्नल दे रहा है, इसका मतलब आप यहाँ पे कहीं पे बाय करते और उसके बाद शेयर की प्राइस गिर गई, तो यहाँ पे आपको फेक सिग्नल मिल रहे हैं। इसलिए आपको क्या करना होगा, आपको सुपर ट्रेंड की थोड़ी सेटिंग चेंज करनी होगी। तो सेटिंग को चेंज करने के लिए आपको सुपर ट्रेंड जो इंडिकेटर जहाँ पे लगा है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो ये 10 और 3 है ना, इसको आपको चेंज करके 21 और इसको 1 कर देना है। तो जब आप सुपर ट्रेंड की सेटिंग को चेंज करके 21 और 1 कर देंगे तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर इसने बाय करने का सिग्नल दिया है और उसके बाद शेयर की प्राइस बढ़ी है। तो थोड़े से आपको एक्यूरेट सिग्नल मिलेंगे। यहाँ पे भी देखो इसने बाय करने का दिया तो उसके बाद भी शेयर की प्राइस बढ़ी है। यहाँ पर भी इसने बाय करने का सिग्नल दिया, उसके बाद भी शेयर की प्राइस बढ़ी। ऐसे ही यहाँ पर इसने सेल करने का सिग्नल दिया, उसके बाद देखो शेयर की प्राइस गिरी है। तो सुपर ट्रेंड अगर 21 और 1 सेटिंग पे यूज कर रहे हैं तो ज्यादा बेटर सिग्नल दे रहा है रेदर देन 10 और 3 के साथ यूज करने से। अब ये जो सुपर ट्रेंड की सेटिंग्स हमने चेंज करके 21 और 1 की थी, आपको दिखाई दे रहा है ये जो हमने सेटिंग चेंज की थी, यहाँ पे ये एटीआर लेंथ है और ये फैक्टर है, तो इसको आपको बहुत ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है। ये सिर्फ आप जब इस पे अप्लाई कर देते हैं तो उसके बाद हमारा जो सुपर ट्रेंड इंडिकेटर है या फिर जिस भी इंडिकेटर में आप सेटिंग्स को चेंज करते हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे अप्लाई हो जाता है। ये फॉर्मूला पर बेस्ड होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपनी कैंडलस्टिक पैटर्न को चेंज करके क्या कर देना है, आपको हॉलो कैंडल कर देना है। उसके बाद आपको सुपर ट्रेंड इंडिकेटर लगाना है और उसकी सेटिंग्स को चेंज करके 21 और 1 कर देना है। अब यहां पर एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, क्योंकि हम trading की बात कर रहे हैं इसलिए मैं यहां पर 5 मिनट्स की कैंडल का यूज कर रहा हूं। आपको दिखाई दे रहा है कि यहां पर हम जो कैंडल का यूज कर रहे हैं वो है 5 मिनट की कैंडल्स, यहां पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसके बेसिस पर ट्रेड लेना चाहते हैं, आप स्विंग trading करना चाहते हैं, तो वहां पर आप 5 मिनट की नहीं, आप हो सकता है 1 घंटे की कैंडल यूज करेंगे अगर आप कुछ ज्यादा लंबे टाइम के लिए बाय कर रहे हैं। और अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो वहां पे आप 5 मिनट की कैंडल का यूज कर सकते हैं या फिर कुछ केसेस में आप 3 मिनट की कैंडल का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो 5 मिनट की कैंडल्स का यूज करना बेटर रहता है। और अगर आप थोड़े लंबे टाइम के ट्रेड लेना चाहते हैं, जैसे कि अगर आप स्विंग trading करना चाहते हैं तो आप 1 आवर की कैंडल का भी यूज कर सकते हैं या फिर 1 डे की कैंडल का भी यूज कर सकते हैं। अब देखिए अगर हम 1 डे की कैंडल का भी इसमें यूज कर रहे हैं तो इसने यहां पर बाय करने का सिग्नल दिया है, उसके बाद प्राइस बढ़कर यहां तक गई है, उसके बाद यहां पर सेल करने का सिग्नल दे दिया था, उसके बाद प्राइस यहां तक गिर गई थी। तो वहां पर भी ये सही तरीके से काम कर रहा है, आपको दिखाई दे रहा है। तो अगर आप हॉलो कैंडल के साथ सुपर ट्रेंड का यूज कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको ठीक ठाक सिग्नल मिल जाएंगे, बस उसमें आपको सेटिंग को चेंज करके 21 और 1 करना होगा। लेकिन अगर आप और ज्यादा एक्यूरेसी चाहते हैं तो आप यहाँ पे RSI indicator का भी यूज कर सकते हैं। RSI indicator को लगाने के लिए भी आपको दोबारा से इंडिकेटर के सेक्शन में जाना होगा और जैसे ही आप उस पर जाएंगे तो आप यहाँ पे क्लिक करके RSI indicator को लगा सकते हैं और जैसे ही आप इंडिकेटर को लगा देंगे तो यहाँ पर आपके सामने नीचे RSI ड्रॉ हो जाता है। वैसे तो आपको RSI indicator के बारे में पता होगा ही, क्योंकि हम बहुत बार आपको RSI के बारे में बता चुके हैं, बट फिर भी मैं आपको बता दूं कि ये जो इंडिकेटर है ये हमारा 30 से 70 की रेंज में ट्रेवल करता है। अगर शेयर की जो प्राइस है वो नीचे की साइड आ जाती है, हमारे 30 के आसपास आ जाती है, तो ये माना जाता है कि यहाँ से शेयर की प्राइस बढ़ सकती है, और अगर 70 के आसपास आ जाती है तो लगता है कि स्टॉक जो है वो ओवरबॉट हो चुका है और यहाँ से शेयर की प्राइस गिर सकती है। अब अभी तो हमने डेली की कैंडल लगा रखी है, अब क्योंकि हमें ट्रेड करना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम 5 मिनट की कैंडल का ही यूज करेंगे। तो अब हमने 5 मिनट की कैंडल लगा दी है। तो अगर आप RSI का यूज कर रहे हैं तो आपको ये देखना है कि आपकी जो ये मिडल वाली लाइन है ना, मुझे पता है अभी आपको क्लियरली नजर नहीं आ रही है, तो पहले मैं इसकी सेटिंग चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे जो मिडल वाली लाइन है इसको चेंज करने के लिए यहाँ पे RSI मिडल बैंड है, इसको हमने थोड़ा सा क्या करना है, इसकी ओपेसिटी को बढ़ा देना है। उसके बाद इसको हमने थिकनेस को भी थोड़ा बढ़ा देना है और उसके बाद इस जो मिडल बैंड है इसको हमने लाइन कर देना है। तो अब आपको ये लाइन क्लियरली नजर आ रही है। यहाँ पर जब भी ये जो दोनों लाइंस हैं, ये एक येलो लाइन है और ये एक ब्लू लाइन है, जब ये दोनों लाइंस हमारी जो 50 वाली लाइन है उसके नीचे होंगी, जैसे यहाँ पे ये 50 वाली लाइन के नीचे हैं, तो आपको क्या करना है, जब ये 50 के नीचे हैं तब आपको बाय सिग्नल्स ढूंढने हैं और तब आपको सिर्फ बाइंग करनी है। और जब ये दोनों लाइंस 50 से ऊपर निकल जाती हैं तब आपको सेल करने की अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी है। इसका भी मैं कोई एग्जांपल आपको दिखाने की कोशिश करता हूं जहां पे ये दोनों लाइंस हमारी जो हैं ये 50 से ऊपर निकल गई हैं। तो ये मुझे एक एग्जाम्पल मिल गया है। जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे हमारी जो दोनों लाइंस हैं 50 से ऊपर हैं। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि ये दोनों लाइंस 50 से ऊपर आ रखी हैं और यहाँ पे हमारा सुपर ट्रेंड भी सेल करने का सिग्नल दे रहा है। तो अगर आपने देखा कि ये दोनों हमारे जो सिग्नल्स हैं वो सेल करने के लिए सिग्नल दे रहे हैं तो आप वहाँ पे सेल कर सकते हैं और उसके बाद देखिए शेयर की प्राइस गिर गई थी। अब ऐसे ही अगर बाय करने का एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे हमारा सुपर ट्रेंड बाय करने का सिग्नल दे रहा है और सुपर ट्रेंड बाय करने का सिग्नल दे रहा है। ये ऐसे पता चलता है कि अगर शेयर की प्राइस नीचे है और वो ग्रीन कलर में हो रही है तो आप क्लियरली समझ सकते हैं कि वो बाय सिग्नल ही होगा, और अगर ये रेड कलर में हो रही है तो आप समझ सकते हैं कि वो हमारा सेल करने का ही सिग्नल होगा। और यहाँ पर जो लाइन है और जो Supertrend Indicator है वो हमारी कैंडल्स के ऊपर है और यहाँ पर ये हमारी कैंडल्स के नीचे है। तो इस तरीके से ये काम करता है। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पे हमारा जो सुपर ट्रेंड है वो बाय करने का सिग्नल दे रहा है और यहाँ पे हमारी जो दोनों लाइंस हैं वो भी 50 से नीचे हैं, तो ये भी हमारी बाय करने का सिग्नल दे रही हैं। तो जब ये दोनों एक साथ बाय करने का सिग्नल दे रहे हैं तो आप यहाँ पे कंफर्म हो सकते हैं कि यहाँ से शेयर की प्राइस बढ़ सकती है। तो आप यहाँ पे बाय कर सकते थे और उसके बाद शेयर की प्राइस काफी ज्यादा बढ़ गई थी और काफी देर तक बढ़ती रही थी। देखिए अब आपको ये तो समझ आ गया है कि आपको इस स्ट्रेटजी का यूज करके बाय कैसे करना है। तो अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपको अपना टारगेट कहाँ पे रखना है। तो देखिए सबसे पहले तो टारगेट रखने के लिए आपको Supertrend Indicator के थ्रू ही आपका टारगेट पता चल सकता है। जैसे यहाँ पे जो हमारा Supertrend Indicator है ये हमें बाय करने के लिए कह रहा है, हमारी जो दोनों लाइंस हैं वो भी 50 से नीचे हैं तो ये भी हमें बाय करने के लिए कह रही हैं। तो जब ये दोनों हमें बाय करने के लिए कह रहे हैं तो इसके बाद हम यहाँ पे बाय कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे मान लीजिए बाय कर लिया, उसके बाद प्राइस बढ़ रही थी और बढ़ते बढ़ते यहाँ पे जो हमारा Supertrend Indicator है वो सेल करने का सिग्नल देने लगा, क्योंकि ये जो Supertrend Indicator था ये इसके ऊपर चला गया था, तो आप यहाँ पे सेल कर सकते थे। इसके अलावा आप देखेंगे कि यहाँ पे भी जो हमारी दोनों लाइंस थी वो हमारी 50 के ऊपर चली गई थी। एक लाइन अगर ऊपर चला जाए तो वो जरूरी नहीं है कि वहां पे आपको सेल ही करना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दोनों लाइंस हमारी जो है वो 50 के ऊपर चली गई है, तो आप यहाँ पे भी सेल कर सकते थे। तो एक तरह से दोनों ने एक ही टाइम पे सेल करने का सिग्नल दिया है, तो आप यहाँ पे बाय कर सकते थे और यहाँ पे सेल कर सकते थे, तो यहाँ पे आपका टारगेट हो जाता। तो एक इस तरीके से आप अपना टारगेट रख सकते हैं। और इस केस में कहीं पर भी अगर आपकी कोई कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो आप वहां पे अपना टारगेट लेके चल सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे भी आप देखेंगे, यहाँ पे भी जो हमारा Supertrend Indicator है उसने बाय करने का सिग्नल दे दिया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारी जो दोनों लाइंस हैं वो किसके नीचे हैं, 50 के नीचे हैं, तो ये भी बाय करने का सिग्नल दे रही है, तो आप यहाँ पे भी बाय कर सकते थे उसके बाद शेयर की प्राइस बढ़ गई। और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे इसने सेल करने का सिग्नल दिया तो आप यहाँ पे सेल कर सकते थे, और यहाँ पे हमारी दोनों लाइंस भी नीचे आ गई तो आप या फिर यहाँ पे सेल कर सकते थे। तो इस तरीके से आप बाय कर सकते हैं और सेल कर सकते हैं। अब रही बात स्टॉप लॉस की, तो देखिए इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग आप जितना रिस्क ले सकते हैं आप उतना स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं, या फिर आप दो परसेंट के आसपास का एक ट्रेड में स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं, क्योंकि उससे ज्यादा अगर आप नॉर्मल Intraday trading जो कि आप स्टॉक्स में करते हैं उसमें रिस्क लेंगे तो वहां पे आप बहुत जल्दी अपनी कैपिटल को खो देंगे। और अगर आप Options trading करते हैं तो उसमें आपको थोड़ा सा अपना स्टॉप लॉस ज्यादा रखना होता है, क्योंकि अगर आप दो परसेंट का स्टॉप लॉस रखेंगे तो वहां पे बहुत ज्यादा बार आपका स्टॉप लॉस हिट होगा। तो आप अपने रिस्क के हिसाब से इस स्ट्रेटजी में अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। अब देखिए हमने आपको स्ट्रेटजी बताई है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप डायरेक्टली मार्केट में जाके स्ट्रेटजी को अप्लाई करें। अब आपको ये स्ट्रेटजी समझ आ गई है तो आप सबसे पहले अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए, वहां पे जाकर इस स्ट्रेटजी को अप्लाई करके देखिए, देखिए कहां पर ये स्ट्रेटजी काम कर रही है, कहां पर नहीं कर रही है। अब जब हमने इसको अप्लाई किया है तो वहां पे स्ट्रेटजी बहुत अच्छे से काम कर रही थी, बट आपको भी तो खुद अश्योर होना चाहिए ना, इसलिए आप भी अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए, वहां पे ये सारे इंडिकेटर्स लगा के देखिए और देखिए कितनी बार स्ट्रेटजी ने काम किया। और कई बार स्ट्रेटजी फेल भी होती है। अगर आप हो सकता है कल को मार्केट में जाके डायरेक्टली इसको अप्लाई कर दें और कल ही वो स्ट्रेटजी फेल हो जाती है तो आपको लगेगा कि यार मेरा तो फालतू में लॉस हो गया। तो कोई भी स्ट्रेटजी हमेशा काम नहीं करती है, इसलिए आपको पहले अपनी स्ट्रेटजी को अप्लाई करके देखना है। पहले चार्ट में जाके देखिए कि वो कितने अच्छे से काम कर रही है, उसके बाद कुछ दिन पेपर ट्रेड में या फिर सिर्फ ऑब्जर्व कीजिए कि वो स्ट्रेटजी काम कर रही है या फिर नहीं कर रही है, उसके बाद ही अपने पैसे लगा के ट्रेड कीजिए। मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप trading के लिए बेस्ट डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो आप Angel One में अपना बिल्कुल FREE Demat अकाउंट खुलवा सकते हैं, और अगर आप जीरोधा में अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो मैंने दोनों का ही लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया है। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।